कि वेल्कम एवरिवण आज के इस वीडियो में हम लोग स्पोर साइन्स का जो चैप्टर नमबर एट है उसके बारे में बात करेंगे water is car city एड कंजरवेशन आप वाटर अब देखे water is car city यानी पानी की कमी एंड कंजर्वेशन आप वाटर यानि पानी की बचाओ इन दोनों चीजों के बारे में इस चैप्टर में हम लोग डिसकस करेंगे इसकार सिटी में सोता है कमी और कंजर्वेशन में सोता रच्छा या बचाओ तो चलिए ज्यादा टाइम ना लेते हुए शुरू करते हैं अपना चैप्टर लाइन बे लाइन मैं रीट करूंगा और एक्सप्लेंड करूंगा आपको ध्यान से सुनना है और अपनी बुक में फिंगर बाई फिंगर रन कराना है और हाड वर्ट्स को नोट करना है चलिए वी और अल्रेडी लर्न एबाउट दा इंपोर्टेंस आप वाटर इन और लाइफ पिछली क्लासेज में भी हम लोग यह बहुत अच्छी तरह से सीख चुके हैं कि वाटर कितना इंपोर्टेंट है हमारे लाइफ के लिए वी कन लिए विदाऊट फूट फूट फॉर संदेज बट कैन नट लीव विदाऊट वाटर फॉर्ट फॉरल्ओ अन्व लोग खाना के विदाऊट का मतलब बिना फूद विंस खाना हम खाने के बिना तो कुषद दिन तक जिंदा रह सकते हैं लेकिन पानी के वीना लंब बी समय विद वाटर आपको पता ही होगा कि अर्थ को ब्लू प्लैनेट के नाम से भी जाना जाता है क्यों क्योंकि इसके थ्री फोर्थ पार्ट पर वाटर है वाटर सर्फेस मुश्ट आप दिस वाटर इग्जिस्ट इन ओशन आपको पता ही होगा अर्थ का ज्यादा तर वाटर ओशन में महासागरों में ओशन मिन्स महासागर पानी तो बहुत है अर्थ पर जिसके करणों से ब्लू प्लैनेट कहते हैं लेकिन यह सारा का सारा पानी जो महासागरों में वह साल्टी है साल्टी का मतलब नमकी नमक मिला हुआ है उसमें और इसे हम डेली यूज के लिए डेली की जरूरतों के हिसाब से यूज नहीं कर सकते हैं औली यह समाल पार्ट अब वाटरीश फ्रेस वाटर फ्रेस्वाटर जो कि हमको चाहिए वह बहुत कम मात्रा में उपलब्द है अर्थ पर ठीक है बहुत कम मात्रा में दिस मिन्स दैट आट दा इमाउंट अब वाटर एवलेबल फार वर सर्वाइबल इज लिम्टेड इसका मतलब यह हुआ कि हमारे जीवन को सर्वाइब करने के लिए जीवन जीने के लिए इस अर्थ पर बहुत कम पानी उपलब्द है ठीक है इस लिम्टेड एमाउंट आफ फ्रेस वाटर इस यह जो पानी का बहुत लिम्टेड वाटर तो यह जो लिम्टेड एमाउंट आफ प्रीज वाटर मतलब पानी का एक लिमिट इंस कम मात्रह इच फ़र्दाट करीजिंग डीजिंग टू तू वेरियस एस फैक्टर्स कई रीजन फैक्टर मिन सुख होता है कारण वेरियस मनें अलग-अलग-अलग-अलग करणों से decreasing means घटते जा रहा है यह fresh water भी जो कि हमारे खाने पर पीने के लिए बहुत जरूरी है हमारे Donc के लिए जरूरी है है से डियामें पांई की आपकम होने लगी है बच्छो आपको पता योगा जैसे जैसे गडमी पास आने लगती है कही शहरों में कही गाओं में पानी की समस्या होने लगती है उसके पीछे कई रीजन है कई तरह से इन जो है पीने के पानी को इस फ्रेस वाटर को खत्म किया जा रहा है नश्ट किया जा रहा है उसका दुर्पयोग किया जा रहा है तो आज हम लोग इसी सारे चीजों के बारे में बात करेंगे आ truly factors causiance sort of water factors मतलब karen shortage means कमी caging मंने कारण मतलब उन सारे factors के बारे में हम बात करेंगे जो पाने की कमी के लिए डोसी है जिन की वह जन्से पाने की कमी दुनिया में हो रही है पहला चीज और population population का मतलब होता है बच्चों जंसंख्या जंसक्या ठीक है ततरु है कि हमारे देस में कितने लोग रहते हैं वह जतने जादे लोग होंगे पानिवी उतना ध्यॉज करेंगे और पानी की कमी वी ऊतने जादे होते जाएगी फीद। इनक्रीज इन पॉपुलेश्चन जैसे जैसे जनसंव्या बढ़ती जा रहे हैं इंक्रीज मिन्स बढ़ना दिमांड फार वाटर है जाल सो इंक्रीज जब लोग बढ़ते जाएंगे दुनिया में तो पानी की जरूरत भी तो पड़ेगी सबको पानी की डिमांड भी बढ़ती जा रही है लेकर पानी तो जितना अर्थपर है उतना ही न मिलेगा उससे ज्यादा कैसे मिलेगा अगर उससे ज्यादा हमको चाहिए तो हमको कुछ नियुमों का पालन करना पड़ेगा आगे हम बात करेंगे हैंस दा इमाउंट आप वाटर एवलेबल फार इच परसन इस डिक्रीजिंग भाई धर्ती पर अर्थ पर जितना फ्रेस वाटर है उसका इमाउंट तो फिक्स है लेकिन जनसंख्या यानि पापुलेशन हर दिन बढ़ रही है हर दिन लोग नए बच्चे पैदा हो रहे हैं त तो पपुलेशन बढ़ती जा रही है हो पॉपुलेशन बढ़ते जाने के वाजह से पानी की कमी होतीजा रही हो पहला रीजन तो यह सब formulas की क्यों साटे जडूब रा मठार का कह दूसरा रिजनए दीफॉरेश्टेशन आपं दीफॉरेश्टेसमी आप आफ्या है जंगलो को पता होना चाहिए कि जो पानी हमको मिलता है जो वाटर हमको मिलता है पीने के लिए अपने डेली यूज के लिए वह वाटर हमें रेन और श्नो से मिलता है बारिस और बारी यही दो में नेचुरल सोर्स हैं हमें फ्रेस्वाटर देने के हमको इनी से फ्रेस्वाटर मिलता है से और स्नुफाल से दर मॉंट अफव रेन फॉल अन्स्नुफॉल इस डिकरीजिंग डिव टुटू दर चेंज एन्दा कलाइप और हो क्या रहा है धिरे धिरे क्लाइमेट में चल्वाईू में परिवर्तन होते जा रहा है जिसकी वजह से रेनफाल और स्नोफाल भी कम होते जा रहा है बारिज भी कम हो रही है और बर्बारी भी कम हो रही है दीट चेंजेज रहे है और काच वाइब रही अन डिजाइर वलियूम एक्टिविटिटी अन डिजायर बलकी जो यह नहीं करनी चाहिए वह ऐसी हुमन एक्टिवीटी जिस समय की जा रही है कई लोग इस तरह का काम कर रहे हैं जो कि उन्हें नहीं करना चियों नेचर के साथ खेलवाड करना है प्रकृति के साथ Deforestation मेंस कटिंग आपरीजीन दो फॉरेस्ट कि इज वन सक्ठ एक्टिविटी जंगलों की कटाई करना हिटी की फॉर्स्टेशन का लाता है और इस तरह की एक्टिविटी के कारण ही पानी की कमी रेन फॉल की कमी और स्नोफॉल की कमी हो रही है कैसे चलिए देखते हैं ट्रीजार कट एंड फॉरेस्ट आर बींग क्लियर्ड फॉर बीलिडिंग हाउसेज एंड फैक्टरी आपकी जानका घर बनाने के लिए वो जंगलों को काट रहे हैं लोगों की जरुद्टों को पूरा करने के लिए उनके लिए सामान बनाने के लिए फैक्टरीज की जरुरत पड़ रही है और उन फैक्टरीज को भी सेट अप किया जा रहा है जंगलों को काट कर सम पिपुल काट ट्री कट is more than that being planted इस समय हालात यह हो चुके हैं कि जितने पेड काटे जा रहे हैं उतने पेड प्लांट नहीं किये जा रहे हैं इसलिए हर बार कहा जाता है कि अपने जन दिन पर एक प्लांट जरूर लगाएं और उसकी देख भाल करें ताकि दुनिया में पेड़ों की संख्या जा रहे हैं तो भाई जब पेड़ी नहीं रहेंगे और जितने पेड काटे जा रहे हैं उतने प्लांट किये नहीं जा रहे हैं उतने पेड लगाएं नहीं जा रहे हैं तो होगा क्या जब पेड़ी नहीं रहेंगे तो दिस डिक्रीज इन दर नंबर आप ट्रीज तरफ हल्ग पैणों की संख्यां में इतनी तेजी से जो यह कमी आ रही है कटते जा रहे है उसकी वजह से बारिश में भी कमी आ कि सवी टेकं टु प्रिवेंट डिफ टेशन इसलिए गवर्मनेंट को चाहिए सरकारों को चाहिए कि वह बनीन स्ट्रिक्ट में स्टिक्ट मैं सकड़ा कदम स्टेप्मिन उठाये किश द्रमैंट में सोता रोकने के लिए डीओर्ट थेसन दीफ और स्टेशन प रोकने के लिए कोई कड़ा कदम उठाना पड़ेगा more and more trees need to be planted फो गान्टेन the balance of nature ज्यादस ज्यादा पेड़ पोदों को हमें लगाना पड़ेगा ताकि अगर एक तरफ पेड़ कट रहें तो दुसरी तरफ नए पेड़ तैयार भी होते रहें जिससे नेचर में बैलेंस बना रहें नहीं तो फिर रेनफॉल बहुत कम हो जाएगा और पान्य की बहुत समस्या होने लगेगी थर्ड रीजन है सेटिंग अफ फैक्टरिज फैक्टरिज का सेट आप करना लोगों की जरूतों को पूरा करने के लिए नहीं फैक्टरिज लगा जा रहे हैं तो उसके कारण भी पानी की कमी हो रही है कैसे बिग फैक्टरीज आर बिइंग सेट अप डिफरेंट प्लेसे अलग अलग स्थानों पर बड़ी बड़ी फैक्टरीज सेट अप की जाते हैं दिस इस टू मीट ग्रोइंग डिमांड आफ फूड स्टॉफ क्लाथिंग अधर मटेरियल जैसे जैसे पॉपलेशन बढ़ेगी ज अभी जो मटेरियल की जरूरत है उसकी डिमांड भी तो बढ़ेगी तो फैक्टरी नीड लार्ज कॉंटिटी आफ वाटर तो उन लोगों की जरूरतों को पूरा करने के लिए नए नए फैक्टरीज सेट अप करनी पड़ रही और आपको जानकर रहरानी होगी कि इन फैक् अब बिल्टीस नीड भाई यूजिंग अंडर ग्राउन्ड वाटर अब हर जगा सी तो है नहीं समंदर तो हर जगां है नहीं आसपास की वाटर की किछ ले या कोई नदी हर जगा तो है नहीं तो वह अपनी पानी की जरूरतों को पूरा करने के लिए क्लिए अंडर वाटर हमारे पीने के पाने का एक अच्छा स्रोत है जो बिल्कुल फिल्ट्राइज होता है अर्थ उसे बिल्कुल फिल्टर करके सुरच्छित अपने अंदर रखी रहती है ताकि हमको पीने का पाने मिल सके लेगिन ये फैक्टरीज क्या कर रहे है कि अंडर ग्राउंड यूजड भाई अब रेन वाटर जब बारिस होती है तो बारिस का पानी धीरे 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 रिस्ता है तब जाकर कई दिनों में अंडर राउंड वाटर रिचार्ज होता है अंडर ग्राउंड वाटर कलेक्ट होता है लेकिन जब हमें उसे निकालना होता है तो अपने घर मे भी हम समर्सेबल का एक बटन दबा देते हैं और खुब पानी निकल जाता है थोड़ी देर में यानि अंडर ग्राउंड वाटर भरने में तो बहुत टाइम लगता है लेकिन बाहर निकलने में बिल्कुल टाइम नहीं लगता है तो यही कारण है पानी की कमी होने का तो यह एक बहुत बड़ा कारण है अंडर वाटर अंडर गांड वाटर में जो कमी आ रही है कई जगह जो गर्मी जैसे शुरुवात होते ही पानी छोड़ने लगती है मसीने तो उसके पीछे यह सब रीजन है थ्री रीजन मैंने बताया आपको एक पापुलेशन दूसरा डी फॉरेश्टेशन और तीसरा है सेटिंग अप आप फैक्टरीज आगे बढ़ते हैं बच्चों नीट फार कंजर्विंग वाटर नीट माने जरूरत कंजर्विंग माने बचाने की पानी को पानी को बचाने की बहुत जबर्दस्त जरूरत है अगर ऐसा नहीं हम करेंगे तो फिर हम सब प्रावलम में आ जाएंगे हो सकता है कि आने वाले समय में हम लोगों को पीने के लिए पानी भी खरीदना ही पड़े अब मिले भी ना खरीदने पर भी वाट इस गिफ्ट आप नेचर पर आल लिएंग विंग्स आपको पता ही होगा कि अर्थ पर रहने वाले अ प्रिशियस में सोता है कीमती यह बहुत ही कीमती है बहुत ही मुल्यवान है इस भी कंटिन्यू टू वेस्ट आवर वाटर रिसोर्सेज क्रेयर लेसली यह टाइम कांग में देर विल नाट भी इनफ वाटर फर आल आफ अगर अभी भी हम लोग इसी तरह यह जो पानी को वे लिखते रहें वेस्ट करते रहें तो वह टाइम भी बहुत जल्द आ जाएगा जब सायद हम सब को पानी पीने के लिए पर्याप्त मात्रा में नहीं मिल पाएगा द्रब क्राप्स कैन आलसो डाई डू टू लैक आफ इरिगेशन आपको पता ही है कि जो सिचाई का काम होता है वह पानी से ही होता है जिससे फसले पैदा होती है तो अगर पानी ही नहीं रहेगा तो फसले भी पैदा नहीं होंगी उनकी सिचाई नहीं होगी इरिगेशन में सिचाई होता है सिचाई ही नहीं होगी और जब सिचाई नहीं होगी तो फसले नहीं पैदा होंगी वी सब्सक्राइब करें लिए अच्छे पर्संग की तरह हम लोगों को पानी के प्रती अलर्ट हो जाना चाहिए पानी बचाने के प्रती अलर्ट हो जाना चाहिए तो दाट इट रिमेंस एवलेबल फॉर यूज इन फ्यूचर आल सो तभी जाकर यह पानी फ्यूचर के लिए भी कुछ बचेगा आने वाली जनरेशन के लिए भी कुछ बचेगा लेकिन अगर हम इसी तरह वेश्ट करते रहें वाटर तो बच्चों जो है आपको और हमको आने वाले समय में बहुत सी समस्याओं का सा सकता है और मुझे यह जरूर मत्ता हैं और करते हैं का में को चानी के लिए बचाने के लिए पानी को सुरच्चाइं रखने के लिए आप कुछ कदम उठाते अपने लेवल पर यह यह तो जरूर मैं आगे बढ़ते हैं we can save water by avoiding its over usage and wastage पानी को हम बचा सकते हैं कैसे अगर हम overuse ना करें और वेस्ट ना करें जरूरत से ज्यादा पानी ना नुक्सान करें और ना ही उसे वेस्ट करें तो ही हम कहीं जाकर पानी को बचा सकते हैं water को बचा सकते हैं proper and careful utilization of water पानी का water का सही utilization करना आपको सीखना पड़ेगा avoiding its wastage उसको नुक्सान नहीं करना है water को and maintaining the amount of water in its different sources is called water conservation और अलग-अलग sources में जहां से हमको पानी मिल सकता है उन water resources को सुरच्चित रखना यह सब water conservation हम कर सकते हैं इस तरह से चलिए छोटे-छोटे काम देखते हैं जिससे हम अपने द्वारा भी water conservation का काम कर सकते हैं छोटे-छोटे तरीके से पानी को बचा सकते हैं कैसे we can avoid wastage of water in our daily life by dropping the following measures इन चीजों को adopting dropping ने adopting means होता स्विकार करके छोटे-छोटे बाते बता रहा है अगर इसको हम लोग स्विकार करते हैं इसे accept करते हैं इसको फालो करते हैं तो हम भी पानी को बचा सकते हैं पहला टर्न आप दा टैप आप अप्टर यूजिंग एट जब भी आप टैप को यानि नल को यूज कर रहा है पानी के लिए तो यूज किये और यूज करने के बाद उसे बंद कर देजिए सेकेंड डू नॉट कीप दा टैप रनिंग वाइल ब्रसिंग ठीथ और वासिंग हैंड जब आप ब्रस करते हैं बेशिन पर खड़े होकर बेशिन के पास या हैंड वास करते हैं तो आप या हमारी यादत क्या होती कि हम लोग नल को टैप को उपे नहीं करने देते हैं और उतने देर में बहुत पानी फालतू बह जाता है नालियों में तो बच्चों उस स्टेप को हमें बंद रखना चाहिए जब जरूरत हो तभी ओपन करना चाहिए कि यूजे मग एंड बकेट टुटेग बाथ इंस्टीड आफ इस सावर हम लोगों को सावर यूज करना बात्रों में बहुत पसंद है लेकिन सावर यूज करने में बहुत ज्यादा पानी नुकसान होता है क्योंकि वह सारा पानी हमारे सरीर के उपर नहीं जाता है इधर उ बॉक्त यूज करना चाहिए अगला वाटर दप्लांट वीद बॉक्त अंद मग इस्टीड आफ पाइप जो हम लोग वाटरिंग करते हैं प्लांट में अपने ग्राउंड में अपने गाड़न में तो हम लोग सीधे पाइप से पानी यूज करने लगते हैं तो बहुत सीधे पाइप नहीं यूज करना चाहिए हमें बकेट और मक से पानी देना चाहिए ताकि जहां पे पौधे को देना है वाटर क्यों वहीं दे खाली जंग में पानी वेस्ट करके क्या फायदा ठीक है और क्या क्या एक्टिविटी जहें देख लेते हैं टेक ओनली दैट मच वाटर में लेकर थैना स्वाल द pada से जहें उतना स्रुषी के डो तो दो काम हो गए हमने पानी भी पी लिया और प्लांट को वाटर भी दे दिया अगला Do not throw away Water used for washing vegetables rice and pulses घर में मम्मी लोग अक्सर घर में अक्सर मम्मी लोग हम लोग कि जो एवेशटेबल नुइल दूलती हैं राइस दूलती है है बल्स दोलती है पुरस में दाल होता है राइस में छाहलोता है वेश्टिव सब्जियां उती है तो जब उनको धोलते हैं तो उसका WHY रude मद्ध्ष प्लांट्स को दे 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 दिजी तो इससे क्या हुआ कि देखिए आप ने उस पानी को भी बचा लिया उसका यूज कर लिया प्लांट को दे कर अगला पॉइंट है गेट दा लीकिंग पाइप सेंड टैप्स रिपेर इमेडियेटली अगर घर में का कोई भी टैप या पाइप लीक कर रहा है उससे पानी टपक रहा है तो तुरंत उसे हमें सही करा आना चाहिए अपने ममी पापा को या टीचर को बता कर वी कैन कंजर वाटर आने लार्ज स्केल इन दा फालॉइंग वेज यह तो छोटे-छोटे तरीके थे जिन से हम पानी के वेश्टेज को रोक सकते हैं अपने लेवल पर अब बड़े तरीके कैसे हम बचा सकते हैं पाओं में किसान पूरे पूरे फिल्ड को बार बार सिचाई करते हैं समझे पानी एक बार कि यह जल्दी दुसरी बार तीसरी बार मतलब और एरिगेशन करते हैं जरुबरत से ज्यादा सिचाई तो चेट मिंस होता है रोकना इन चीजों को रोका जाना चाहिए शुड मिंस चाहिए है तो और इरिगेशन को रोकना चाहिए अगला पॉइंट है वाटर इंटर इस पृंखलर सुड्बी यूज्ट पार इरिगेशन जो पाइप लगा कर हम सिचाई करते हैं किसान घाओं में तो उन्हें पाईप रहरा है ठीक है एक आप scas 누iblical inya kawata這些 my team water थिया जलेए और बहुत दूर तक पान जितना जरुरत है उतना पौदों को मिल जाता है तो इस तरह भी पाने की जो है वेश्टेज को रोका जा सकता है अब मुझे कमेंट करके वह बच्चे बताएंगे जिनके गाओं में जो किसान है फार्मर्स इस तरह के टेक्मिलोजी यूज करते हैं स्प्रिंक्लर्स यूज करते हैं इरिगेशन के लिए वो लोग कमेंट करके जरूर बताएं ताकि मुझे भी पता चले कि कि इनके गाओं में इतने जागरूट लोग है आगे बढ़ते हैं देखे तीसरा तरीखा है रीजन स्विच गेटभी रेंफॉल ऐसे जगान जहां पर बहुत ज्यादा बारी सोती है रीजन मींस छेत्र स्थान जहां ग्यां बार आजाती है अगर सही मैनेजमेंट से काम लिया जाए सही तरीके से काम लिया जाए तो रेन वाटर जो इतना ज्यादा भारी बारी सो रही है इसकी वजासे दिस्ट्रक्षन मिन्स होता है नुकसान बार के कारण नुकसान भी न हो और पानी को भी बचाया जा सकता है कैसे प्रिवेंट मिन्स रोकना मैंने बताया इता इस चीज को रोका जा सकता है है कि डाइंब्स कैण बी कंस्ट्रक्टेट्ट टूचेक फ्लाट्स डेंपंच बनाए जा सकते हैं स्टाप्ट् рабitelा जा सकता है छी Columb दश्य को रोका जाशकता है ठीक है हर साल बाड़ की वज़ा से फ्लट की वज़ा से बहुत से लोगों का घर नुपसान हो जाता है तो अगर हम डैम बना कर इस वाटर को रोक लें रेंड हैवी रेनफाल को तो क्या होगा कि बाड़ नहीं आएगी और नहीं आएगी तो लोगों के घर नहीं लार्ज क्वांटिटी आप वाटर और इससे फायदा क्या होगा डैम बनाने से की बहुत ज्यादा एमाउंट में वाटर को कंजर हो किया जा सकेगा भाई जब डैम आप बना देंगे तो डैम कैसे बनता है आप समझे जैसे जहां मान लिजे पहाड़ है ठीक है तो दो सबसे ओपन है जैसे मैं एक फीगर बनाता हूं अब जैसे बच्चों देखिए यह फीगर मैं बना रहा हूं रफली एक मान लिजी यह पहाड़ है दो साइड पहाड़ है ठीक तो भाई जब बारिस होगी तो इन पहाड़ों का वाटर इन मांटेंस का वाटर नीचे कितर प ना दी जाए बड़ी सिटी इस तरह की और तो क्या होगा कि इन पहाड़ों का पानी नीचे उत्रेगा और वहीं पर रुका रहेगा क्योंकि इधर तो दिवाल बन गई इस साइड तो वाटर आए गा इने तो इस तरह से बहुत ज़्यादा वाटर कलेट हो जाता है रोक लि जो है डैम बने किस स्थान पर बने कितना बड़ा बने यह सब बहुत सोच समझ कर बनाया जाना चाहिए ताकि ऐसा नहों कि भाई आप वाटर कलेक्ट करने के लिए डैम बनाए और पता चला वो डैम वाटर को रोकी नहीं पाया और अचानक टूट गया और टूट जाएग और पता नहीं कितने लोग बहकर चले जाएंगे पता नहीं कहां तो इसलिए यह सोच समझ कर डैम बनाया जाना चाहिए कि कितना बड़ा बने किस स्थान पर बने उसका यूज क्या क्या होगा सारी बातों पर सोच विचार कर ही डैम बनाया जाना चाहिए एक और तरीका है जिस से हम water conserve कर सकते हैं बचा सकते हैं वी आल नीड तो डू एज मच harvesting of rain water as possible कि जितना ज्यादा ज्यादा हो सके हमें पानी को वाट्यरार, वेश्टिंग मेंते होता है जल संचेह, इन थे इफिटी में घंठ डै Mund फ्लोज़के इन्टी में में अधूर में जो क्याुको थी या इक है कि जो रेन वाट्रम बारिष पर इंदि AN HACK जो स्लोली भाई आप सहरों में अक्सर देखे होंगे कि जो बारिज का पानी होता है वो नालियों से होते हुए बहता चला जाता है फालतु वेस्ट हो जाता है तो इस वाटर को कैसे बचाया जाए ताकि हमारा अंडर ग्राउंड वाटर रिचार्ज हो सके भर सके तो आप करेंग ठीक है खुदा ही करके बड़े-बड़े टैंक्स बनाये जाने चाहिए जिन में यह वाटर जाकर कलेक्ट हो और कलेक्ट होने के बाद इट सीप सीप्स मिन सोता रिसना धीरे-धीरे टपकना इट सीप्स स्लोली इंटू दा ग्राउंड अब यह धीरे-धीरे क्या होगा धी बढ़ाएगा भई दिस हेल्प्स इन इंक्रीजिंग दे लेवल अप अंडर ग्राउंड वाटर चलिए आगे देखते हैं रेन वाटर में आल्सो भी कलेक्टेड इन ओवर हेट टैंक्स एंड यूजट फार डेली नीट्स बारिस के पानी को हम छतों पर भी अलग-अलग प इस तरह से हम जल संचेयन रेन हार्वेस्टिंग का मतलब होता है जल संचेयन कर सकते हैं पामी को बचा सकते हैं इस इस सम्थिंग दैट नीट तो बीड़न इन एवरी होम, स्कूल, आफिस, अब जरूरत ऐसी आ चुकी है कि हर एक घर में, हर एक स्कूल में, हर एक आफिस मे बहुत ही इंपोर्टेंट है, अर्थ पर जीवन को जीवित रखने के लिए, लाइफ को बचाना चाहिए, ताकि हम फ्यूचर में भी इसको यूज कर सके, आल आफ वस नीट तो रिलाइज, दैट, एवरी ड्रॉप अवाटर इस इंपॉर्टेंट फॉर्टेंग लाइफ आ अर्थ, हम सब को अब यह असास हो जाना चाहिए कि पानी के हर एक बूद्ध बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अर्थ पर जीवन को जीवित रखने के लिए, लाइफ को बनाए रखने के लिए, पानी बहुत इंपॉर्टेंट है, अला फॉर्स मस्ट टेक प्लीज, देख रह एवरी ड्रॉप आप वाटर, हम सब को सपत लेनी चाहिए, हम सब को प्रण करना चाहिए, कि हम लोग पानी की एक एक बूद को बचाएंगे, उसका नुकसान नहीं करेंगे, तब ही जाकर बच्चों, इस पानी की कमी की समस्या से दूर हुआ जा सकता है, नहीं तो आने वा को पसंद आ रहा होगा और पसंद आ रहा है तो like करें share करें अगर subscribe नहीं किया है अभी आपने subscribe करें और बेल ऐकन जरूर करें यहां कुछ keywords दिये हुए हैं देखिए deforestation cutting up trees in forest rainfall amount of rain falling at a place rain water harvesting collecting rainwater for day to day use rain हर्वेस्टिंग का मतलब क्या हुआ कि जो बारिस का पानी है उसे कलेक्ट कीजिए डेली यूज के लिए बारिस के मौसम में सटेनिंग मिन्स होता है मेंटेनिंग फॉर लॉंग टाइम ठीक है पानी की बुनों को पानी को बचाहिए ताकि हम अपने लाइफ को लंबे समय तक सुरचित रख सके अंडर ग्राउंड वाटर मेंस वाटर प्रजेंट अंडर दस सर्फेस आफ अर्थ सर भाई जमीन के नीच मेंस सेविंग आफ वाटर पानी को बचाना तो यह सारा मैंने लाइन वे लाइन आपको एक्स्प्रेंड कर दिया है बच्चों आप वीडियो वाच करें और लाइन वाइन रीट करते जाएं और जो हाड़ वर्ट सों उन्हें आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं आई व यह सकता, दिस् 세 still करता है बच्चों करते हैं कर已经 थिर करता है बचर मैंने अव्चों करता हैं आपकोब एक करते हैं वीडियों कर मैंने आपको करते हैं आपको एक है।